ये कहाने एक मच्छोडे की है जिसका नाम राचो है वो एक दिन दर्या के किनारे एक दरफ के पास परिशान हाल ख़रा था मोसम तो आज भी बहुत अच्छा है लेकिन केई दिनों की तरहा आज भी कोई मच्छली नहीं पसी गर में सारा राशन अदम हो गया है और अगर आज भी मैं घर हाली हाथ किया तो सब खाएंगे क्या ये सब सोचकर वो मुझीद परिशान हो गया इतने में उसकी नजर धर्या के ओपर तहरते गूल्डन चराग पर पड़ी उसने वो चराग उठा लिया इसका रांग तो बहुत अच्छा है ये यकीनन किसी महराजा का होगा ऐसा करता हूँ आज इसे बेचकर गर का राशन लिया आता हूँ ये कहकर जैसे ही वो आगे बढ़ने लगा तो चराग उसके हाथ से गिर गया और एक जिन बाहर निकलाया उस जिन को देखकर राजु बहुत डर गया और बोला तो तुम कौन हो? मैं एक जिन हूँ जो कई सालों से इस पोतल में कैद था आपने मुझे इस पोतल से नकाल कर मुझ पर बड़ा इसान किया है आज से आप मेरे आका हैं और मैं आपका उलाम तो फिर क्या हुकम है मेरे आका मेरे लिए? राजू ये सब सुनकर बहुत खुश हुआ और फिर उस जिन का इंतिहान लेने की घर से बोला मैंने मचलिया पकड़ने की बहुत कोशिश की है लेकिन मैं एक भी मचली नहीं पकड़ सका सबसे पहले तुम मचलिया पकड़ने में मेरी मदद करो फिर उस जिन ने मचलिया पकड़ने में राजू की बहुत मदद की राजू को भी उस जिन की सचाई पर रिश्वास हो गया और वो उसे अपने साथ लिए अपने घर की तरफ चाल दिया इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है पिर जो लोग हिम्मत करते हैं वो ही जिन्दगी में काम्याब होते हैं बहुत दिनों कुरानी बात है कि गाउं में एक आदमी रहता था उसके पास एक बैल था वो अपनी रोजी रोती के लिए उसी बैल पर इन्हसार करता था वो लोगों का सोदा सर उसी बैल पर लाद कर लोगों के घर तक पहुंचाता और इस तरह जो पैसे मिलते उनसे अपना और उस बैल का पेट पालता था इसी तरह वो दिन पर इसी काम में लगा रहता वो बैल भी भजबन से उसके साथ काम कर रहा था वाक्त गुजरने के साथ-साथ वो बैल भी आदमी की तरह बुड़ा हो गया था और अब उस बैल के श्रीय में इतनी ताकत ना थी कि वो ज्यादा सामान का वोज उठा सके एक तिन की बात है कि आदमी अपने बैल के साथ मामूल के मताबक अपने काम से जा रहा था कि अचानक चलते चलते बैल का पाउँ फिसला और वो गड़े में जा गिरा इस अचानक आफ़त से आदमी परिशान हो गया आदमी ने बैल को गड़े से निकालने की बहुत कोशिश की लेकिन नाकाम रहा काउं के बहुत से लोग जो वहां से गुजरे उन्होंने बहुत कोशिश की कि किसी तरह बैल को वहां से निकाल सके लेकिन कोई फाइदा ना हुआ आखिर कार एक बुड़ा आदमी बोला इस बैल को इस गड़े से निकालना नामुम्किन है ऐसे भी ये बुड़ा हो गया है समझदारी इसी में है कि बजाए इसको बाहर निकालने के इसको इधर ही दफना दे उस आदमी ने जब देखा कि बैल गड़े से नहीं निकल सकता तो वो इस बाद के लिए त्यार हो गया फिर सब में मिलकर उस गड़े में मिट्टी डालनी शुरू करती बैल ये देखकर बहुत दुकी हुआ लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकता था लोग उसके उपर मिट्टी डाल रहे थे वो चुप चाप खड़ा था फिर अचानक उस बैल ने अपने शुरीर से मिट्टी हटानी शुरू करती और फिर खुद उस मिट्टी के उपर चड़ता गया और वो लगातार इसी तरह करता रहा आदवी मी ये सब देखकर हिरान हुआ इस तरह आइस्ता आइस्ता गड़े में मिट्टी भर्टी चली गई और आखिर कार बैल उस गड़े से बाहरा गया गाउं वाले भी बैल की चिलाकी पर हैरान रहे गे और उस आदमी की आँखें भी नम हो गए इस कहानी से हमें ये सबख मिलता है कि मसला चाहे कितना में घंबीर क्यों ना हो समझदारी और होस्ना मंदी से बड़ी से बड़ी मुश्किल पर घाबू पाया चाह सकता है